सबसे पहले आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। जैसा कि आप लोगों को पता ही है, मेरा नाम है सुमन और मैं हूं आपकी टीचर और आपकी करियर सलाहकार। प्यारे बच्चों, कुछ दिनों से लगातार बच्चों के कमेंट आ रहे थे मेरे पास कि मैम हमें इस साल 2023 में चार वर्षीय B.Ed करना चाहिए या दो वर्षीय B.Ed या एक वर्षीय B.Ed के बारे में क्या जानकारी है। तो प्यारे बच्चों, अगर आपके मन में भी कुछ इसी प्रकार का डाउट है और आने वाले भविष्य में आप सरकारी टीचर बनने का सपना देख रहे हैं तो ये वीडियो होने वाला है आपके लिए। इस वीडियो के मुख्य पॉइंट ये होंगे कि चार वर्षीय B.Ed करने के क्या फ़ायदे हैं दो वर्ष के, और इनमें अंतर क्या है, ठीक है। क्या किसी खास B.Ed को करके पहले नौकरी लगेगी हमारी? क्योंकि बच्चों के नॉर्मली ये डाउट होते हैं कि मैम जब ऑलरेडी दो साल का B.Ed चल रहा था तो ये चार साल का B.Ed क्या स्पेशल है, इसमें किन बच्चों के लिए खास होगा। तो जुड़े रहिए मेरे साथ इस वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर ही लीजिएगा अगर वीडियो अच्छा लगता है। बाकी अगर किसी बच्चे को कोई भी करियर हेल्प चाहिए तो वो मुझे सिर्फ नाइन्टी नाइन रुपीज़ पे करके मुझसे फ़ोन पे बात करके कोई भी करियर गाइडेंस ले सकते हैं। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं अपना आज का वीडियो। जान लेते हैं चार वर्षीय B.Ed, दो वर्षीय B.Ed और एक वर्षीय B.Ed के लिए क्या पूरी प्रक्रिया होती है और कौन-कौन बच्चा इसमें एडमिशन ले सकते हैं और इसके फायदे इत्यादि। तो आइए बच्चों डिटेल में समझते हैं इन तीनों B.Ed के बारे में। सबसे पहले बात करेंगे हम फोर वर्षीय B.Ed के बारे में। चार वर्षीय B.Ed बेसिकली है क्या और कौन बच्चा इसमें ले सकता है। देखिए, सबसे पहले समझने वाली बात यह है कि भाई जब पहले से ही हमारे पास दो वर्षीय B.Ed था और डीएलएड कोर्स इत्यादि थी, तो ये चार वर्षीय B.Ed लाने की क्या ज़रूरत पड़ी। तो देखिए, चार वर्षीय B.Ed की अगर मैं बात करूं तो इसकी बात सबसे पहले हुई आपकी नेशनल Education पॉलिसी जब ट्वेंटी ट्वेंटी आई तो उसमें इसका प्रावधान रखा गया। क्यों रखा गया वो भी समझिए बच्चों। देखिए, होता क्या है कि जब कोई बच्चा B.Ed करता है तो B.Ed करने से पहले उसके पास एक ग्रेजुएशन होना चाहिए, यानी कि तीन साल लग गए आपके, फिर आपके हो गए B.Ed के दो साल, और उसके बाद जब अगर आपको किसी राज्य सरकार में या केंद्र सरकार में कोई सरकारी नौकरी पानी होती थी तो उसके लिए आपको देना पड़ता है टीईटी का एग्ज़ाम। और टीईटी का एग्ज़ाम भी क्या होता था, जैसे जो स्टेट गवर्नमेंट वगैरह है तो उनके यहाँ पे कभी-कभी साल में एक ही बार निकलता था और सीटेट जैसे दो बार निकलते थे। तो मतलब कुल मिला के बच्चे का पूरा एक साल लग जाता था इस एग्ज़ाम को क्लियर करने में, इसका रिजल्ट आने में। फिर उसके बाद जब आपके राज्य सरकार में नौकरी आएगी तब आप इसमें बैठ सकते थे। तो मतलब आप ये लगा लीजिए कि तीन साल आपके ग्रेजुएशन हो गए, दो साल आपके B.Ed हो गए, एक साल आपका टीईटी हो गया और एक साल और हो गया आपका जब आपके राज्य सरकार में नौकरी। तो कुल मिला के ये पूरा आपका जो B.Ed था टीचिंग कोर्स, ये आपके पूरे पाँच छः साल आराम से खा लेता था। तो उसी चीज़ से बचने के लिए सरकार ने क्या सोचा, Education डिपार्टमेंट ने, कि क्यों ना एक ऐसा सॉल्यूशन निकाला जाए कि बारहवीं के बाद सीधे बच्चे ग्रेजुएशन भी कर ले और एक प्रोफेशनल डिग्री भी ले ले, है ना। क्योंकि अभी तक बच्चा केवल तीन साल का ग्रेजुएशन ही करता था, तो उन्होंने तीन साल में एक और साल जोड़ दिया और उस चार साल को कुल मिला के बना दिया पूरा four years B.Ed integrated programme के नाम से, ठीक है। तो वही ये लॉन्च है बच्चों, ट्वेंटी ट्वेंटी की देन है हमारे लिए। ये four year B.Ed integrated programme के नाम से जाना जाता है। इसमें बच्चा जब पढ़ेगा वो अपना सब्जेक्ट पढ़ सकता है। मान लीजिए जो भी बच्चों के पास ट्वेल्थ में रही होगी, चाहे आर्ट, साइंस, कॉमर्स, ह्यूमैनिटीज़ या इंग्लिश ऑनर्स, हिंदी, जो कुछ आपके पास है, उसी के हिसाब से वो अपने उसमें कोर्स में एडमिशन ले सकता है। तो वो कोर्स किस तरीके से बनेगा, देखो B A plus B Ed, B com plus B Ed, B S C plus B Ed और अदर्स जो भी मैंने जैसे बताया आपको। तो ये कुल मिला के फोर इयर्स का होगा और इसमें आठ सेमेस्टर होंगे। आठ सेमेस्टर में आपकी थ्योरी, प्रैक्टिकल, वाइवा के साथ साथ आपको पढ़ाया जाएगा ऑन जॉब टीचिंग, यानी कि आपको स्कूल में भेजा जाएगा। जैसे कि बीएड में होता है ना, दो महीने, तीन महीने, चार महीने, इस तरीके से स्कूल में जाके बच्चे को पढ़ाना होता है, सॉरी टीचर को पढ़ाना होता है बच्चों को, और उसी तरीके उसके बाद ही जो उसकी बीएड की डिग्री है वो मान्य मानी जाएगी। क्यों? क्योंकि उसके पास ऑन जॉब टीचिंग का एक्सपीरियंस होगा बच्चों को पढ़ाने का। तो वही चीज़ यहाँ पे भी बीकॉम जो चार वर्ष के जो बच्चे बीएड करेंगे उनको भी टीचिंग के लिए जाना पड़ेगा। तो शुरू में नहीं जाएंगे, जैसे बारहवीं के बाद बच्चे इसमें एडमिशन लेंगे तो शुरू में नहीं जाएंगे, जब अपने फाइनल ईयर में होंगे यानी कि आठवें सेमेस्टर में होंगे तब आपको जाना पड़ेगा। अब बात आती है कि भाई ये कोर्स तो है लेकिन इसमें आप एडमिशन कैसे लेंगे। तो देखिए, इस कोर्स को इस साल 2023 में बोला गया है सारी यूनिवर्सिटी को कि आप इसे अपने यूनिवर्सिटी में लॉन्च करिए। तो अगर आपने इसमें दाखिला लेना है तो या आने वाले भविष्य में भी अगर आप करना चाहेंगे, मान लीजिए अगर आप इसी साल ट्वेल्थ में गए हैं तो देखिए इसका रास्ता ये है कि दो तरीके से। एक तो होता है सी यू ई टी के नाम से एग्ज़ाम, जिसे कि हम जानते हैं सेंट्रल यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट या कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट। इसमें होता क्या है कि आप एक एग्ज़ाम में बैठ के भारत की किसी भी यूनिवर्सिटी, मतलब जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, अपनी चॉइस की बच्चे तीन यूनिवर्सिटी को चुन के वो यहाँ पे से इस कोर्स को कर सकता है। मान लीजिए अगर आप उत्तराखंड के रहने वाले हैं और आप चाहते हो कि आप दिल्ली यूनिवर्सिटी से भी इस कोर्स को करना चाहें या किसी और यूनिवर्सिटी से, तो उस कंडीशन में बच्चे के पास चॉइस होगी कि वो इसी एंट्रेंस के द्वारा चार पांच यूनिवर्सिटी अपने हिसाब से चूज़ कर सकता है। ठीक है, तो एक तो रास्ता ये है। दूसरा रास्ता ये है बच्चों कि आपके राज्य में भी जो भी आपकी स्टेट यूनिवर्सिटी होंगी ना, वो भी अब इसको बढ़ावा दे रही है, क्योंकि उनको बोला गया है कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के तहत आपको अपनी यूनिवर्सिटी और कॉलेज में ये चलाने ही चलाने हैं। ठीक है, तो अब आप चेक कर लीजिए, आप जिस भी राज्य में रहते हैं कि आपके यहाँ पे जो यूनिवर्सिटी है वो इस कोर्स को चला रही है या नहीं चला रही है। अगर आप नहीं चेक कर सकते तो मुझसे करियर हेल्प ले सकते हैं, जिसकी कि मैं फीस मैंने आपको बताई दी है, तो मैं आपके लोगों के लिए चेक कर लूँगी। ठीक है, तो दो रास्ते हैं, एंट्रेंस एग्जाम दीजिए, सी यू टी जिससे निकालिए या स्टेट यूनिवर्सिटी का। ठीक है, और इसके लिए बच्चे पूछते हैं कि मैम क्या इसके लिए ट्वेल्थ का पास होना ज़रूरी है? ऐसा नहीं है। अगर आपने इस साल ट्वेल्थ के मार्च के जो बोर्ड हुए थे, अगर उसमें भी आपने बैठे हैं तब भी आप अपेयरिंग भी है तो भी आप इसका एंट्रेंस एग्जाम में बैठ सकते हैं, या आपने पास कर लिया है ट्वेल्थ तो भी आप इस एंट्रेंस एग्जाम में बैठ सकते हैं। तो मतलब ये दोनों के लिए ओपन है। और देखिए बच्चों, सबसे समझने वाली बात यह है कि बच्चों के मन में कोई भी कोर्स करते हैं तो सबसे बड़ी जिज्ञासा ये रहती है कि मैम नौकरी क्या मिलेगी इससे।
तो देखिए, नौकरी की अगर मैं बात करूँ तो ये अपने आप में आपको एक डिग्री भी देगा और आपको बीएड भी। तो देखिए, किसी भी नौकरी को पाने के लिए आपके पास एक डिग्री होनी चाहिए और एक प्रोफेशनल डिग्री आज की डेट में इंडिया में तो। तो ये दोनों चीज़ इस चीज़ से पूरी हो जाएगी, आपकी टीचिंग डिग्री भी मिलेगी और आप नॉर्मल बीए ग्रेजुएट भी कहलाएंगे। तो देखिए, केंद्रीय विद्यालय, नवोदय विद्यालय, डी ट्रिपल एस बी का एग्जाम होता है दिल्ली बोर्ड का, इसकी वैकेंसीज भी आने इस टाइम पे भी शायद मेरे ख्याल से आई हैं। और केंद्रीय विद्यालय की तो अभी जनवरी में ही आई थी और एक नोटिफिकेशन भी आया है कि आने वाले भविष्य में भी केंद्रीय विद्यालय में ढेर सारी नौकरियाँ होंगी, क्योंकि वहाँ पर बहुत सारी पोस्टें खाली हैं। तो उन बच्चों के लिए जो केंद्रीय विद्यालय की सरकारी नौकरी टीचर बनने का सपना देख रहे हैं, Navodaya Vidyalaya, D triple S B या अपने स्टेट में कहीं पे भी टीचर बनने का सपना देख रहे हैं, तो वो इस कोर्स को ज़रूर कर सकते हैं। अब देखिए, फीस की अगर मैं बात करूं तो इसमें आपको एंट्रेंस एग्जाम निकालना पड़ेगा। पूरा चार वर्ष का कोर्स होता है, BA plus BEd integrated programme. तो अगर मैं गवर्नमेंट सीट की बात करूं तो पर सेमेस्टर आप दस हज़ार के आसपास इसे मान सकते हैं, ठीक है, दस या आठ दस के आसपास इसमें फ़ीस होगी। बाकी जो प्राइवेट कॉलेजेस हैं वो अपने हिसाब से अपना फ़ीस स्ट्रक्चर डिसाइड करते हैं, बट वो भी एनसीटी इत्यादि के गाइडलाइन के हिसाब से होती है। तो ये है बच्चों फोर इयर्स डिग्री डिग्री और बीएड प्रोग्राम, जो कि बहुत ही अच्छा है। जो बच्चे सोच रहे हैं कि बस हमें ट्वेल्थ के बाद कुछ नहीं करना है, सिर्फ टीचर ही बनना है, उनके लिए ये बहुत अच्छा ऑप्शन है। अब यहाँ पे मैं ये बताना चाहूँगी बच्चों कि नॉर्मली बच्चे पूछते हैं कि मैम हम ये कोर्स करेंगे तो कौन से टीचर बन सकते हैं। तो देखो बच्चों, टीचर की तीन कैटेगरी होती है, एक होती है पीआरटी, एक होती है टीजीटी और एक होती है पीजीटी। पीआरटी का मतलब कक्षा एक से लेकर जो पाँच के बच्चों को पढ़ाते हैं, टीजीटी का मतलब ट्रेन ग्रेजुएट टीचर जो कक्षा छः से लेकर आठ के बच्चों को पढ़ाते हैं, और पीजीटी मतलब जो ग्यारहवीं और बारहवीं बच्चों को पढ़ाते हैं। तो इस कोर्स को करने के बाद देखिए, ये अपने आप में BA plus BEd integrated programme होगा, तो आप इसमें प्राइमरी, टीजीटी और पीजीटी इत्यादि को भी सबको पढ़ा सकते हैं। सिर्फ जो पीजीटी होगा मतलब कि पोस्ट ग्रेजुएट टीचर जो इलेवन ट्वेल्थ होगा, उसके लिए कंडीशन ये होगी कि आपको मास्टर्स भी करना होगा, एमए या एमएससी जो भी आपका सब्जेक्ट स्पेसिफिकेशन है, ठीक है। तो बस यही कंडीशन होगी। बाकी आप कक्षा एक से लेकर दस के बच्चों को आराम से इस कोर्स को करने के बाद पढ़ा सकते हो, ठीक है। तो I hope तो बच्चों ये तो मैंने क्लियर कर दिया आपको फोर ईयर बीएड के बारे में। नेक्स्ट बढ़ते हैं टू ईयर बीएड के बारे में। टू ईयर बीएड की बात जब भी होती है तो बच्चे ये पूछते हैं कि मैम क्या वन ईयर का बीएड भी होने वाला है। तो देखिए, फिलहाल तो इस साल भी 2023 में जितनी भी यूनिवर्सिटी है, चाहे सेंट्रल हो, चाहे स्टेट हो, चाहे डीम्ड यूनिवर्सिटी है, सभी ने दो ईयर बीएड को ही अपनी प्राथमिकता दी है इन द टीचिंग डिपार्टमेंट. तो टू ईयर बीएड की मैं अगर बात करूँ, जो भी बच्चे करना चाहते हैं, देखिए उनके पास ये होता है कंडीशन, यहाँ पे तो आपके पास बारहवीं से चल जाता है, लेकिन जो अगर आप दो साल का बीएड करना चाहते हैं तो उसमें आपका या तो ग्रेजुएशन होना चाहिए या पीजी होना चाहिए। ग्रेजुएशन और अगर ग्रेजुएशन की अगर आप फाइनल ईयर में भी है ना तो भी आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, या पीजी के फाइनल ईयर में भी है तब भी आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। अब बस समझ में समझने वाली बात यह है कि जब बीएड ही है तो बच्चे पीजी और ग्रेजुएशन का क्या चक्कर है इसमें। तो देखिए बच्चों, होता क्या है कि जो भी बच्चे बीएड करना चाहते हैं उनके लिए कंडीशन ये है कि उनके 50% अंक होने चाहिए ग्रेजुएशन में, ठीक है। पहली कंडीशन होती है पचास प्रतिशत अंक। तो जिन बच्चों के पचास प्रतिशत नहीं होते वो पीजी करते हैं, पचास प्रतिशत लाते हैं और फिर इस एग्जाम में बैठ पाते हैं। तो इसलिए या तो आप ग्रेजुएशन में लाइए या पीजी में लाइए, लेकिन आपके फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए। ये बात कर रही हूँ मैं जनरल कैटेगरी की। बाकी जो बच्चे हैं उनके लिए फोर्टी फाइव परसेंट और जो अन्य कैटेगरी के लोग हैं जैसे एस टी एस सी, उनके लिए छूट दी जाती है, ठीक है। और इसको बीएड, ये टू इयर्स जो बीएड है आप किसी भी स्ट्रीम में कर सकते हैं, आर्ट्स, साइंस, कॉमर्स इत्यादि में। और जैसे history honours, political honours, English honours बच्चे करते हैं वो लोग भी कर सकते हैं, ठीक है। और टू ईयर बीएड करने का भी दो ही रास्ते हैं। पहला रास्ता जैसा कि मैंने आपको बताया सीयूटी के नाम से, तो सीयूटी यहाँ पे तो यूजी, यूजी एंट्रेंस टेस्ट होता है। इस एंट्रेंस टेस्ट का नाम है सीयूईटी पीजी, जिसके कि फॉर्म आजकल निकले हुए। अगर आप भारत की किसी भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी से B.Ed Course करना चाहते हैं आप फॉर्म भर सकते हैं। उन्नीस अप्रैल लास्ट डेट है। आपके पास चॉइस होगी कि आप इसी एक फॉर्म को भर के तीन यूनिवर्सिटी को चूज़ कर सकते हैं और आराम से एंट्रेंस एग्जाम में बैठ के क्लियर करके बीएड कर सकते हैं सरकारी सीट में, ठीक है। तो पहला रास्ता है सीयूईटी पीजी का देना होगा। दूसरा रास्ता है कि अगर आप सीयूईटी नहीं देना चाहते तो आपके स्टेट में जो भी एंट्रेंस एग्जाम होता है बीएड के लिए उसे कर सकते हैं। अब बच्चों का डाउट होता है कि मैम हम सीयूटी दें या स्टेट का दें, कैसे समझ में आएगा? तो देखिए सीयूईटी का एग्जाम वही बच्चे दे रहे हैं जिन्होंने भारत की सेंट्रल यूनिवर्सिटी को टारगेट किया है। जैसे मान लीजिए अगर आप उत्तराखंड में, तो उत्तराखंड में सेंट्रल यूनिवर्सिटी एक ही है, वो है हेमवती नंदन बहुगुणा गढ़वाल यूनिवर्सिटी। और अगर मान लीजिए आप उत्तराखंड के रहने वाले हेमवती से नहीं करना चाहते, कुमाऊं से करना चाहते, सोबन सिंह से करना चाहते, श्रीदेव सुमन से, तो आपने सीयूटी को भूल जाना है, आपने ध्यान रखना है केवल स्टेट यूनिवर्सिटी के बारे में, ठीक है। तो ये है बच्चों। और इस कोर्स को करते समय आपके चार सेमेस्टर होते हैं, टू इयर्स का फुल टाइम कोर्स होता है। फीस आपकी टेन केस के लगा लो गवर्नमेंट सीट में निकल जाता है और प्राइवेट में तो एक लाख तक का खर्चा इसमें आज की डेट पे आ जाता है, ठीक है। और यहाँ पे भी आपका सेम वही होता है कि टीचिंग के लिए आपको भेजा जाता है, दो या तीन या छः महीने की ट्रेनिंग इस तरीके से बोला जाता है बच्चों को कि जाओ स्कूल में जाके पढ़ाओ। वो इस सारी ट्रेनिंग वगैरह भी जहाँ से आप कोर्स कर रहे हैं आपके कॉलेज वाले ही अरेंज करते हैं, ठीक है बच्चों। तो ये है टू इयर्स बीएड के बारे में। नेक्स्ट बढ़ते हैं वन ईयर बीएड। भाई वन ईयर बीएड के बारे में तो बच्चों के इतने ढेर सारे क्वेश्चन आए हैं कि जब से नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के तहत ये कहा गया कि एक ईयर का जो बीएड होगा वो उन बच्चों के लिए मान्य होगा जिनका कि पीजी कंप्लीट हो चुका है। तो देखिए बच्चों, फिलहाल के लिए मैं आपको बता दूं कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी जो है ना वो स्टेप बाय स्टेप इन चीज़ों में जा रही है। अभी सारी चीज़ों की जो घोषणाएं हुई है वो एकदम से इंप्लीमेंट नहीं हुई है। तो वन ईयर बीएड की अगर मैं बात करूं, इसकी सबसे पहली बात आपको पता है कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के तहत कही गई और जिन बच्चों का पीजी कंप्लीटेड है या अपेयरिंग है या पास कर चुके हैं वही इसमें बैठ सकते हैं। अगर जो बच्चे सोचे कि भाई ग्रेजुएशन वाले हैं या अपेयरिंग है तो उनके लिए नहीं है ये, उनको टू इयर्स में ही जाना पड़ेगा, ठीक है।
तो आप थोड़ा वेट करिए, अगर जानकारी मिलेगी तो मैं आपको बता दूंगी। बाकी कंडीशन वही रहेगी कि 50% मार्क्स आपके होने चाहिए पीजी में, और इसके लिए भी सेम ही रास्ता होगा, एंट्रेंस एग्जाम होगा, या तो सीयूटी से होगा या स्टेट से। अब यहाँ पे समझने वाली बात यह है कि अगर 1 ईयर B.Ed 2020 में अगर आ, इसके बारे में बात हो गई थी और आज हम 2023 में, तो इसके बारे में क्या अपडेट है? तो देखिए बच्चों, इसके बारे में फ़िलहाल अभी तक तो जो मेरी नॉलेज में किसी भी यूनिवर्सिटी ने इसको ऑफिशियली नहीं बोला है कि भाई इसको हम स्टार्ट करने वाले। हाँ, मैंने ऐसे सुना था कि उत्तर उत्तर प्रदेश में लखनऊ यूनिवर्सिटी है जो इसके बारे में बोल रही है कि 2023 से हम 1 ईयर B.Ed को स्टार्ट करेंगे, बट फिलहाल उसके बारे में कोई सटीक जानकारी, जो भी अपडेटेड जानकारी होगी वो मैं आपको दे दूंगी। मेन जानकारी यही थी कि इस B.Ed में भी दाखिला लेने के लिए आपका पीजी अपेयरिंग होना चाहिए या क्लियर होना चाहिए और 50% मार्क्स आपके होने चाहिए जनरल कैटेगरी के लिए। ठीक है बच्चों, तो ये है आपका पूरी रूपरेखा तीनों B.Ed के बारे में। अब समझने वाली बात है कि किसको कौन सा B.Ed करना है। तो देखिए, जाहिर सी बात है 4 ईयर B.Ed जो ट्वेल्थ वाले बच्चे हैं जो सोच रहे हैं कि हम सरकारी टीचर बन जाए सीधे, फालतू टाइम वेस्ट ना करें ग्रेजुएशन और फिर अगले साल 2 साल B.Ed में या डीएलएड में। ग्रेजुएशन, ये 2 ईयर B.Ed उन बच्चों के लिए जो ग्रेजुएशन के बाद जिनको थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग हो जाती है कि शायद उनका रुझान जो है वो टीचिंग में है, तो वो इस कोर्स को कर सकते हैं। ठीक है, कुछ बच्चों का मेरे पास क्वेश्चन आता है कि जो मैम हम ग्रेजुएशन में हम डीएलएड करें या बीएलएड कर, B.Ed करें, मतलब कि diploma in elementary education Education करें या बैचलर इन एजुकेशन। तो देखो बच्चों, इसके ऊपर तो मैं डिटेल वीडियो में कल बना के लाऊंगी, लेकिन मैं यही बोल देती हूँ कि जिस बच्चे का ग्रेजुएशन है उसको मैं यही सलाह दूंगी कि वो अपने आगे की बड़ी पढ़ाई में जाए, यानी कि B.Ed करें, डीएलएड ना करें। ठीक है, कुछ राज्यों में ऐसी ऐसी बातें हो रही है कि डीएलएड वालों को ही प्राइमरी टीचर बनाया जाएगा और B.Ed वालों को नहीं बनाया जाएगा। वो मामला भी सुप्रीम कोर्ट में है, उसके बारे में आपको सोचने की ज़रूरत नहीं है। फिलहाल आप अपने लिए आराम से यही सोचिए कि आप ग्रेजुएट है तो आप B.Ed के बारे में सोचिए, बाकी 1 ईयर वाले बच्चों को मैंने बता ही दिया। ठीक है, तो प्यारे बच्चों, बस यही था मेरा आज का वीडियो। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहा होगा और इस वीडियो के माध्यम से आपको जो तीनों B.Ed है उनकी अच्छी खासी जानकारी ज़रूर मिली होगी। अगर मिली है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए जल्दी जल्दी, क्योंकि मैं अपने इस चैनल के माध्यम से लगातार आप लोगों तक टीचिंग और लर्निंग से संबंधित और शायद आने वाले भविष्य में कुछ जो टेस्ट सीरीज़ वगैरह हैं और कुछ प्रिपरेशंस होती है टीचिंग से संबंधित कोर्सेज की, उनकी प्रिपरेशन भी कराऊं, तो आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके जा सकते हैं। बाकी अगर आपका कोई प्रश्न है तो आप मुझे फ़ोन करके पूछ सकते हैं, जिसकी की फ़ीस होगी मात्र 99 रुपीज़। बाकी मुझे Instagram पे भी फॉलो कर लो, Telegram पे भी फॉलो कर लो और फेसबुक पेज को भी फॉलो कर लो। सबका नाम मैंने एक ही रखा है, Teaching & Learning Hub। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक पूरा लिंक मिलेगा जो कि लिखा है one link for all, all link. तो उसको अगर आप क्लिक करेंगे वो आपको मेरे सारे जितने भी लिंक्स है, सोशल लिंक, उन पर पहुंचा देगा। तो ठीक है बच्चों, यही था आज का वीडियो और मिलेंगे मेरे कुछ नए अच्छे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद, सत्यमेव जयते, धन्यवाद, जय हिंद।